Hello my dear beautiful viewers, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे एंड आप सबको अपने आंसर्स मिल गए होंगे। तो चलें आज हम चेक करेंगे कि आपके PERSON की कल रात की feelings आपको लेकर क्या थी, क्या सोच रहे थे, क्या चल रहा था उनके दिल और दिमाग में। रीडिंग जर्नल है थीथा पर आपने ध्यान नहीं देना है, वीडियो के साथ आपको एंड तक बने रहना है एंड एनर्जीज़ आपके साथ मैच करती हैं तो बहुत बढ़िया है। ओके, एनर्जीज़ की तरफ आपने ध्यान देना है। वाओ, काफ़ी पॉजिटिव सोच रहे थे। मोस्ट ऑफ the time ये रीडिंग रेजोनेट कर जाती है। अगर कुछ ऐसा आता है कि आपके साथ मैच नहीं कर रहा है तो आपने उसको वहीं छोड़ देना है, कुछ भी ज़बरदस्ती अपने साथ फिक्स नहीं करना है। निकाल लीजिए अपने PERSON के पिक्चर को, देखिए बड़े प्यार से, बड़े ध्यान से, तो चेक करते हैं कि कल रात उनकी feelings आपको लेकर क्या थी। तो अपने PERSON की पिक्चर को निकालना है एंड देखना है उनको बड़े प्यार से। तो यूनिवर्स बताइए इस समय मेरे व्यूवर्स जो ये वीडियो देख रहे हैं एंड जिस भी PERSON का ध्यान कर रहे हैं, जिनका नाम ले रहे हैं मन ही मन में, तो यूनिवर्स बताइए उनके PERSON की कल रात की feelings मेरे व्यूवर्स को लेकर क्या थी, क्या चल रहा था उनके दिल और दिमाग में। हम्म, काफ़ी उदास थे, एक अकेलापन फील कर रहे थे आपके, आ, आपको छोड़कर, थर्ड पार्टी सिचुएशन है, आपको छोड़कर जिनके पास वो गए हैं तो वो भी कल उनके साथ नहीं थे। उनको ऐसा लगता था कि आपको छोड़कर वो मूव ऑन कर जाएँगे या आगे बढ़ जाएँगे, लेकिन ऐसा नहीं है। थर्ड पार्टी सिचुएशन है एंड थर्ड पार्टी जैसे मैं हमेशा बताती हूँ कोई भी हो सकता है, फैमिली हो सकती है, फ्रेंड्स हो सकते हैं, उनकी खुद की ईगो हो सकती है, हो सकता है कि वो काम में बहुत आ, अपना टाइम वे, आ, वेस्ट बोल रही हूँ, अपना टाइम इन्वेस्ट करते हैं तो इसीलिए आपको रिस्पॉन्स नहीं देते हैं। तो थर्ड पार्टी उनका लव पार्टनर भी हो सकता है अगर वो मैरिड है, ठीक है। ये सबके साथ रेजोनेट नहीं करेगा, ये उनके साथ रेजोनेट करेगा अगर मेरे व्यूअर्स में से कोई किसी मैरिड PERSON के साथ डील कर रहा है। तो आगे देख लेते हैं जस्टिस, इस रिलेशन में जस्टिस करने के बारे में सोच रहे थे। इस रिलेशन में जस्टिस लेके आना चाहते हैं, जो गलतियां उन्होंने की हैं, ठीक है, उनके साथ आपके साथ जस्टिस करना चाहते हैं कि जाने अनजाने मुझसे बहुत बड़ी भूल हो गई है कि मैं, मैंने उसके साथ ऐसे किया या उसको छोड़ दिया या आगे बढ़ गया। काफ़ी रिग्रेट करते हुए नज़र आ रहे हैं। फोर ऑफ पेंटिकल, कल रात वो आपको लेकर काफ़ी पोजेसिव थे, बहुत मिस कर रहे थे आपकी पुरानी पिक्चर्स को, चैट को पढ़ते हुए मुझे नज़र आ रहे हैं। काफ़ी बेचैनी दिख रही है, जैसे कि सीने से लगा के रखा हुआ था रात भर उन्होंने आपकी पिक्चर को। अगर आपको ऐसे लगता है कि उन्होंने आपकी पिक्चर्स को डिलीट कर दिया है तो ऐसा कुछ नहीं है।
उन्होंने एक अलग से फ़ोल्डर बना के रखा है और उसको भी हाइड करके रखा है, जिसमें आपकी प्यारी प्यारी सी पिक्चर्स हैं जिनको वो देखते हैं, आपकी चैट्स हैं, आपकी वॉइस रिकॉर्डिंग है, कॉल रिकॉर्डिंग है, सब उन्होंने संभाल के रखा है। ऐसे ही जैसे इस लेडी ने इस पर्स को सीने से लगा के रखा है। तो कल रात वो उन सबको सुनते हुए, पढ़ते हुए, देखते हुए नज़र आ रहे हैं। किंग ऑफ पेंटिकल आया है तो आपके PERSON आपसे उम्र में बड़े हो सकते हैं या आप उनसे उम्र में बड़े हो सकते हो। यहाँ तक मुझे ना अभी कुछ एज रिफ्लेक्ट हो रही है, फोर्टी फोर, फोर्टी के या थर्टी फाइव, थर्टी टू ऐसे आ, उनकी एज हो सकती है। एट ऑफ वैंड्स आया है। तो कल रात इनका बहुत मन था आपको कॉल मैसेज करने का, मे बी इन्होंने टाइप भी किया है, आपको रात को अनब्लॉक किया है, मैसेज टाइप किया है लेकिन सेंड नहीं किया है। आपसे बात करना चाहते थे बहुत। आ, कल मुझे ऐसा लग रहा है कि कल ये काफ़ी डेस्परेट रहे हैं, रात भर सो नहीं पाए हैं, स्लीपलेस नाइट रही है कल रात की, काफ़ी स्टक फील कर रहे थे अपनी सिचुएशन को लेकर, बहुत सोच रहे थे, तो जिसके कारण ये जाने अनजाने आपको मैनिफेस्ट कर रहे हैं। एंड ये नहीं कि ये सिर्फ रात को ही सोच रहे थे, दिन में भी इनका हाल आपकी तरफ कुछ ऐसा ही रहा है। पास्ट लाइफ रिलेशन मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है। वर्ल्ड कार्ड आया है तो बारह की बारह राशियाँ यहाँ पे है, ओल्ड जोडियक साइन है। ऐसे लग रहा है कि अगर आप किसी मैरिड PERSON के साथ डील कर रहे हो ना तो उनके बच्चे हो सकते हैं, तो बच्चों के कारण में भी हो सकता है कि वो आपसे दूर गए हैं उनका, लेकिन ध्यान उनका चौबीस घंटे आपकी तरफ ही है। ब्यूटीफुल। यहाँ पे आया है king of pentacle and queen of pentacle, तो दोनों ही एक दूसरे की तरफ देख रहे हो। आप भी काफ़ी टाइम से, जैसे जब से वैलेंटाइन डे स्टार्ट हुए हैं तो आप भी अपने PERSON को बहुत सोच रहे हो, बहुत मिस कर रहे हो, उनके कॉल मैसेज का वेट कर रहे हो एंड ट्वेंटी फोर सेवन आपका ध्यान उनकी ओर रहता है एंड आपके PERSON आपकी तरफ ही देख रहे हैं एंड आपकी तरफ आने के बारे में सोच रहे हैं। नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन है, टावर कार्ड आया है तो मेरे को ऐसे लग रहा है कि नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन है, लेकिन साथ ही मुझे यहाँ पे ऐसी फीलिंग भी आ रही है कि मेरे कुछ व्यूअर्स उनको ब्लॉक नहीं किया गया है आप दोनों की, लेकिन बात नहीं होती है, एक दूसरे का लास्ट सीन देखते हो, जाते ज़रूर हो एक दूसरे के व्हाट्सएप पे, एक दूसरे की चैट पे, लेकिन बात नहीं करते हो। तो कल रात जो मुझे यहाँ पे नज़र आ रहा है आपके PERSON आपको बहुत मिस कर रहे थे, रात भर ये सोच रहे थे कि मैं स्टार्ट कैसे करूँ, मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई है, काफ़ी सोच रहे थे। एंड ये इसलिए हो रहा था कि क्योंकि जैसे वैलेंटाइंस डे चल रहा है एंड दूसरों को देखते हैं, कपल्स को देखते हैं, मे बी जैसे अपने फ्रेंड्स को ही देखते हैं एक दूसरे के साथ हाथों में हाथ डाले हुए, गले लगाए हुए, तो काफ़ी आपको मिस करते हैं, एक अकेलापन फील करते हैं, अपने ही किए पे शर्मिंदा है एंड अपने ही बुने हुए जाल में फंस से गए हैं कि मैं कैसे शुरुआत करूं, क्योंकि इनको पता कहीं ना कहीं जैसे जैसे प्रॉमिस डे था तो यही सोच रहे थे कि यार मैंने उसे इतने वादे किए, उसको बोला कि मैं हमेशा तुम्हारे साथ खड़ा रहूँगा या खड़ी रहूँगी, तो मैं, मैंने कोई भी अपना प्रॉमिस क्यों नहीं निभाया है। रात भर इसी चक्कर में ये व्यक्ति सो नहीं पाए हैं, रात भर किसी स्ट्रगल से कम नहीं थी, काफ़ी रेस्टलेस दिखाई दे रहे हैं, आपकी तरफ बहुत ज़्यादा अट्रैक्शन फील कर रहे थे, काफ़ी डेस्परेट हो रहे थे आपको मिलने के लिए, आपसे बात करने के लिए। तो मुझे यहाँ पे ऐसे लग रहा है कि रात भर ये person सो नहीं पा रहे हैं जब से वैलेंटाइन डे स्टार्ट हुए हैं। तो ये मतलब अगर मैं कहूँ ना तो ये उन जब से स्टार्ट हुए हैं तब से ये प्रॉपर सो नहीं पाए हैं एंड आपको बहुत मिस कर रहे हैं। बॉटम ऑफ the deck आया है एस ऑफ कप्स एंड वाह ब्यूटीफुल, काफ़ी पैशनेट है, फायरी एनर्जी है एंड आपकी तरफ बढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं। आपको अप, मतलब स्ट्रेंथ के साथ आपकी तरफ बढ़ रहे हैं, आपको एक स्मॉल आपको कुछ ऑफर देने के बारे में सोच रहे हैं। दूसरा मुझे ऐसा भी लग रहा है कि ये सब इसलिए हो रहा है कि जैसे यहाँ पे क्वीन ऑफ पेंटिकल आया है एंड किंग ऑफ पेंटिकल आया है, तो आप दोनों ही अपने काम की ओर ध्यान दे रहे हो एंड आपके person को ऐसे लग रहा है कि आप उनको इग्नोर कर रहे हो, क्योंकि अभी आपने अपने अंदर एक चेंज लाया है। जैसे पहले आप डेस्परेट डेस्परेट रहते थे इनको कॉल करने के लिए, इनके पीछे पीछे भागते थे, प्लीज़ मुझे छोड़ के मत जाओ, आप मैसेज डालते थे, स्टेटस डालते थे, ये लंबे लंबे पैराग्राफ आप इनको मैसेज करते थे, लेकिन अब वो सब ना मुझे ख़त्म होता नज़र आ रहा है। तो यही चीज़ ना आपके person को परेशान करी है, आपके अंदर ये आया हुआ चेंज ही इनको आपकी तरफ लेके आ रहा है। अगर कुछ व्यूअर्स ऐसा नहीं कर रहे हैं तो आपके person आपकी तरफ अट्रैक्ट नहीं होंगे। जब हम किसी चीज़ के पीछे भागते हैं वो चीज़ और आगे जाती है, लेकिन जैसे ही हम उस चीज़ को let go करते हैं वो चीज़ हमारी लाइफ में वापस आ जाती है। आपने कभी नोटिस किया है जैसे आप किसी से प्यार करते हो लेकिन कोई आपसे प्यार करता है, लेकिन जो आपसे प्यार करता है आप उसको इग्नोर करते हो, तो वो क्या होता है, वो डेस्परेट होता है और आपके पीछे पीछे आता है, राइट। तो सेम अगर आप ये कर रहे हो, अपने person की वेट कर रहे हो, आपको वेट नहीं करनी है, मूव ऑन करना है नेगेटिव सिचुएशन से, उनकी थॉट से अपने और ध्यान देना है, तो आपके person बहुत जल्दी आपकी लाइफ में वापस आ जाएंगे। ये लॉ ऑफ अट्रैक्शन का एक रूल है। ओके, तो मुझे ऐसा लग रहा है कि ट्वेंटी फोर सेवन आपके person का ध्यान आपकी तरफ है और उनको ऐसे लग रहा है कि आप उनको इग्नोर कर रहे हो, अपने इमोशंस पे इनको कंट्रोल नहीं है, काफ़ी स्ट्रगल करते हुए नज़र आ रहे हैं। अ, मुझे ऐसा लग रहा है कि रात भर इन्होंने कोई ऐसा सॉन्ग सुना है जो आप दोनों का फेवरेट है, या दोनों आप जब साथ होते थे तो उस सॉन्ग को लगाते थे या लॉन्ग ड्राइव पे जाते थे, तो वो सॉन्ग भी मुझे सुनते हुए आपके person दिखाई दे रहे हैं। काफ़ी मिसिंग एनर्जी है।
लॉन्ग टर्म कमिटमेंट देने के बारे में ये व्यक्ति सोचते हुए नज़र आ रहे हैं कि नहीं, अब मुझे उसके पास जाना है। यहाँ पे मुझे काफ़ी ऐसा भी लग रहा है कि लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशन है और ये person ट्रैवल करके आपके पास आएंगे। तीन साल या चार साल मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है, लेकिन ऐसा भी लग रहा है कि मेरे कुछ व्यूअर्स ऐसे हैं जिनको सिर्फ अभी तीन महीने हुए हैं, नाइन मंथ्स हुए हैं एक दूसरे से दूर हुए। यहाँ मुझे एक मैसेज चैनल हो रहा है, जैसे कि रात भर आपके person बोलते रहे हैं, मुझसे दूर मत जाओ, I need you. मुझे ये मैसेज अभी चैनल हुआ है, तो हो सकता है कि वो मन ही मन में ये बात सोच रहे हों। कहीं ना कहीं आपको फैंटेसाइज़ किया है रात भर इन्होंने आपकी पिक्चर को देखते हुए, काफ़ी डेस्परेट रहे हैं आपको गले लगाने के लिए, आपका हाथ अपने हाथों में लेने के लिए काफ़ी सोच रहे थे। एंड साथ में इनको ऐसे भी लग रहा था कि अगर मैं उसको कॉल मैसेज करता हूँ या करती हूँ तो कहीं ये मुझे रिजेक्ट तो नहीं कर देगा, ये चीज़ें भी सोचते हुए नज़र आ रहे हैं। एंड दूसरा इनके अंदर एक एक ऐसी बात भी सता रही है कि जैसे काफ़ी टाइम निकलता जा रहा है, कहीं आपकी लाइफ में कहीं कोई और तो नहीं आ गया है। ये क्यों हो रहा है? क्योंकि अब आप अपने ऊपर काम कर रहे हो और इनका फोकस बिल्कुल आपके ऊपर है, पूरा आपके ऊपर है। दूर से कहीं आपको देखते हुए, चेस करते हुए मुझे नज़र आ रहा है। अब डेली आपको ये स्टॉक करते हैं एंड आपके हर एक्शन को देखते हैं। अगर आप बोलोगे कि दी हम तो ब्लॉक हैं, तो my dear beautiful viewers, fake account भी बनाए जाते हैं, ठीक है। तो फेक अकाउंट से आपको चेक किया जा रहा है कि आप किस सिचुएशन में हो या आपकी एनर्जी कैसी है या आज भी क्या आप उनको याद करते हो। ऐसी चीज़ों को कल रात ये सोच रहे थे और आपको बहुत मिस कर रहे थे, क्योंकि अब अगर ये इन्होंने जिनके लिए भी आपको छोड़ा है ना, तो अब क्या हो रहा है, अब वो, वो, वो लोग भी इनके साथ नहीं हैं। अब ये अकेलापन, ये प्यार वाला अकेलापन कौन भरेगा, ये चीज़ भी सोच रहे थे। आपके साथ ये कंप्लीट फील करते हैं एंड कहीं ना कहीं रात भर आपको दुआओं में मांगा है इन्होंने कि यूनिवर्स प्लीज़ मुझे किसी तरह से उसके साथ मिलवा दो। आपको बहुत ज़्यादा ये इन दिनों मिस करते हुए नज़र आ रहे हैं एंड मे बी मुझे ऐसा लग रहा है कि आपको भी कहीं ना कहीं से उनकी लव वाइब्रेशंस फील हो रही हैं या उनकी एनर्जी आप लोग भी फील कर रहे हो। एंड मुझे ऐसा भी लग रहा है कि कल रात आपने शायद इनको कोई शर्ट गिफ्ट करी थी या कुछ ऐसे टॉप गिफ्ट करा था, आपको पता होगा कि वो चीज़ ना मुझे लग रहा है कि कल रात अगर आपने शर्ट गिफ्ट करी थी तो इन्होंने वो चीज़ कल रात डाली हुई थी और आपको फील कर रहे थे अपने उस शर्ट के क्लोथ को टच करते हुए कि यार मैं ये कैसे कर सकता हूँ। एंड काफ़ी पछतावा एंड रिग्रेट भी दिखाई दे रहा है। तो आपके person आपको कल रात बहुत सोचते रहे हैं एंड आपकी तरफ एक्शन लेने के बारे में सोच रहे हैं एंड ऐसा लग रहा है कि बहुत जल्दी आपको उनका कॉल मैसेज रिसीव हो सकता है। तो इस एनर्जी को आपने क्लेम करना है, ओके। तो इन दिनों आपके PERSON की कुछ सिचुएशन सही नहीं है, रात भर सो नहीं पाते हैं, काफ़ी डेस्परेट रहते हैं एंड आपको ही देखते रहते हैं। एंड चाहे आप मानो चाहे नहीं मानो, अगर आप मानते हो तो इस एनर्जी को आपने क्लेम करते हुए वीडियो को लाइक करना है, ठीक है, एंड पॉजिटिव रहना है। तो जल्दी से हम देख लेते हैं कुछ नंबर एंड नेम इनिशियल, तो देखते हैं कि क्या बनता है। वेट, ओके राइट, तो जल्दी से चेक कर लेते हैं कि क्या आता है। नंबर वन है, नंबर ज़ीरो है, टेन को किसी का बर्थडे हो सकता है या टेन मंथ आपके लिए इम्पोर्टेंट हो सकता है। एंड एम है, कुछ भी बनेगा तो आपने कमेंट सेक्शन में लिखना है। मैंने कम्युनिटी पे पोस्ट डाल रखी है, मेरे को मैसेज आता है कि दी हमें सिक्स सिक्स दिख रहा है, हमें नाइन नाइन दिख रहा है, हमें टेन टेन दिख रहा है। मैंने गाइज उस पर पोस्ट डाल रखी है, तो प्लीज़ आप वहाँ से चेक कीजिए, क्योंकि आपकी सिचुएशन क्या है, हर सिचुएशन को ये कोड, ये नंबर अलग ही मीनिंग बताते हैं। माय हम्म, तुम मेरी हो, पी है, ओके, ए है, अरे ई है, उनकी आई आपके ऊपर है, नज़र आप पे टिका के बैठे हुए हैं। नंबर टू है, कुछ भी नाम बनता है तो आपने मेरे को बताना है। ओके, नंबर सिक्स है, वी है, ई है, जी है, फिर से ई आया है। I hope आपको दिख रहे हैं। नंबर सिक्स, अभी मैं इनको सेटल्ड कर देती हूँ। यू है, एन है, फिर से एन आया है। गुड नाइट, हो सकता है कि आपके लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशन होने के कारण आपकी रात को बात होती हो। एंड यहाँ पे एक वर्ड बन रहा है क्वीन, माई क्वीन। हम्म, यहाँ पे एक यस क्वीन, एंड यहाँ पे गुड नाइट भी बन रहा है, तो लगता है कि आपकी रात भर चैटिंग होती है। यहाँ आप दोनों रात को ही बात किया करते थे लॉन्ग डिस्टेंस के कारण। टू है, फिर से वाई आया है एंड आई है, ज़ीरो नंबर आया है, नंबर फाइव है, नंबर सिक्स। मेरे को लगता है कि आपको सिक्स सिक्स नंबर बहुत दिख रहा है, तो एट हमारी कार्ड में भी आया है, एन एम है। तो वेट, I think अभी आपको ना सारा नंबर दिख रहा है, ठीक है। यहाँ पे सिक्स नंबर बहुत ज़्यादा आया है, सिक्स नंबर बहुत ज़्यादा आया है तो मैं आपको थोड़ा सा बता देती हूँ, अगर आपको सिक्स सिक्स नंबर बहुत दिख रहा है तो ये इंडिकेशन होता है प्यार का, कनेक्शन का, कि आपका प्यार आपकी लाइफ में वापस आने वाला है। एंड साथ में ये भी बताता है, ये एक सिग्नल होता है कि आप सोलमेट की जर्नी में हो एंड आपका रीयूनियन होने वाला है एंड आपके PERSON आपको बहुत मिस कर रहे हैं, बहुत याद कर रहे हैं। सिक्स नंबर इस चीज़ को भी बताता है। माई क्वीन बना है, यहाँ पे <clears throat> एक और लेटर बना है। अगर यहाँ पे गुड नाइट बना है तो हो सकता है कि यहाँ पे ए एम मॉर्निंग में आपकी बात हो सकती है एंड हो सकता है कि दिन में ऑफिस में वो आपसे बहुत सारी चैट करते हों। तो कुछ भी बना है, फ़ोन नंबर हो सकता है, उनका बर्थ डेट हो सकती है, उनका सन हो सकता है। यहाँ पे मेरे को ऐसे लग रहा है कि आ, मेरे कुछ ऐसे व्यूवर्स हैं जो फन साइड से ये वीडियोस देखते हैं, फिफ्टी प्लस भी हो सकते हैं, ऐसे मुझे यहाँ पे आ, फील हो रहा हो रहा है। फोर्टी टू की एज हो सकती है आपकी एंड आपके PERSON ट्वेंटी फाइव के हो सकते हैं या आप ट्वेंटी फाइव के हो। तो जो भी अगर आपके साथ मैच करता है तो आपने मेरे को कमेंट सेक्शन में बताना है एंड इस एनर्जी को आपने क्लेम करना है एंड वीडियो को शेयर करना है। मेरे को आप रेमेडीज़ भी पूछ रहे हो, मैं आपको वो भी बता रही हूँ। तो आ, मैं सिर्फ यही चाहती हूँ कि आप ज़्यादा से ज़्यादा मेरी वीडियोस को शेयर कर दो। जैसे ही आप मेरी वीडियो अपलोड होती है आप सुनो और उसको शेयर कर दो एंड मैं चाहती हूँ कि मेरा चैनल ग्रो करे, राइट। तो इसमें आपके सपोर्ट की मुझे बहुत ज़रूरत है। तो प्लीज़ आपको वीडियो को लाइक करना है, क्लेम करना है। अगर आप सिर्फ लाइक he कर दोगे ना तो तब भी मेरी वीडियो आगे आगे बढ़ती जाएगी जितने ज़्यादा लाइक होंगे। ओके, तो आपने वीडियो को लाइक करना है, क्लेम करना है इस एनर्जी को एंड वीडियो को शेयर करना है। पहली बार आए हो इस चैनल पे एंड एक कनेक्शन फील कर रहे हो हमारी सोल फैमिली के साथ, तो जल्दी बन जाइए आप भी मेरी इस प्यारी सी सोल फैमिली का हिस्सा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, खुश रहिएगा और अपना ध्यान रखिएगा बहुत सारे प्यार के साथ। Bye, take care, love you all.